दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं कालू और आप देख रहे हैं कालू LIC। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक खुशखबरी देने वाला हूं कि जो सबसे पहले मैं खुशखबरी दे देता हूं। खुशखबरी है कि जो भी 22-23 में जो भी अभिकर्ता क्लब मेंबर बने हैं उनका रिजल्ट आ चुका है और या तो आप अपनी ब्रांच में पता कर सकते हैं कि आप कौन सी क्लब के मेंबर बने हैं, या फिर ऑनलाइन पोर्टल पे जो अपना एजेंट पोर्टल होता है उस पे भी आप चेक कर सकते हैं। जिन अभिकर्ता भाई एवं बहनों के पास अभी तक एजेंट पोर्टल के जो आईडी पासवर्ड नहीं है वो ब्रांच से प्राप्त कर सकते हैं। और दूसरा तरीका यह है कि आप ब्रांच की जो मेल आईडी है उस मेल आईडी पे भी मेल करके आप आईडी पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। जो भी अपने एजेंट पोर्टल का पासवर्ड लेंगे आप, फिर उससे आप एजेंट पोर्टल को लॉगिन कर पाएंगे। और जो अभिकर्ता बिल्कुल ही ऐसे झमेले में नहीं पड़ना चाहते और वो ब्रांच में भी पता लगा सकते हैं, एबीएम साहब से भी पूछ सकते हैं कि उनकी क्लब का स्टेटस क्या है, वो भी बता देंगे। अब दोस्तों क्लब का रिजल्ट आ चुका है और थोड़े दिनों में ही अभी इंटरव्यू भी हो जाएगा। इंटरव्यू होने के बाद आप जिस भी क्लब मेंबर बने हो, जिस भी क्लब मेंबर में आपका नाम आया है वो क्लब मेंबर आपको मिल जाएगी। जैसे कि दोस्तों मैं डीएम क्लब मेंबर चलता आ रहा था और मैं ZM का प्रयास कर रहा था तीन साल से, तो अब मुझे ZM club member मिल चुकी है। और ZM club member बनने के लिए दोस्तों मैं आपको एक सरल उपाय बताता हूँ। मैं कोई किताब में देख करके या कोई थ्योरी नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको प्रैक्टिकल बताता हूँ, जो कि मैं मेरे साथ जो गुजरा है वो बताता हूँ मैं। तो दोस्तों मैंने 60 से 70 पॉलिसियों के बीच में पॉलिसियाँ बनाई थी तीन चार साल में और मुझे आराम से ZM club member मिल गई। इससे ज़्यादा मैंने कोई पॉलिसियाँ नहीं बनाई। 60 से 70 के बीच में, जैसे पैंसठ मान लो, कभी किसी साल में तिरसठ मान लो। और मैंने एक चीज़ का ध्यान रखा है, वो चीज़ ये है कि जो हमने जैसे मान लो अभी चल रहा है बाईस तेईस, ये अपना फाइनेंशियल ईयर चल रहा है। दोस्तों आ, जो हमारा गत वर्ष था वो था इक्कीस बाईस, तो जो हमारा गत वर्ष जो फाइनेंशियल ईयर था उसकी जो पॉलिसियां हैं वो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा लैप्स नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी पंद्रह परसेंट से ज़्यादा पॉलिसियां लैप्स हो जाती हैं तो उसका मतलब है कि आपको क्लब मेंबरशिप नहीं मिलेगा। बस अगर पंद्रह परसेंट से लैप्सेशन आपका कम रहता है तो आपको कोई सी न कोई सी क्लब मेंबरशिप ज़रूर मिलेगी। जो सबसे ज़्यादा क्लब मेंबरशिप में रह जाते हैं वो इसी वजह से रह जाते हैं कि उनका लैप्सेशन ज़्यादा हो जाता है। लैप्सेशन की वजह से ही क्लब मेंबरशिप में रह जाते हैं दोस्तों। और जो सितंबर से पहले क्लब मेंबरशिप मिल जाती है तो अभी तो जुलाई का महीना ही चल रहा है, लेकिन मेरे एजेंट पोर्टल पे शो होना लग गया है कि मैं ZM club member बन गया हूँ। जैसे मेरा पहले डीएम डीएम चलता आ रहा था, ZM club member मेरे पोर्टल पे शो होने लग गई है और मैं अब ZM club member बन चुका हूँ दोस्तों। और मैंने ब्रांच में पता किया है कि सर मुझे वास्तव में ZM club member मेरे पोर्टल पे दिखा रहा है, तो क्या मैं ZM club member बन गया हूँ? तो सर ने भी यही बताया कि आपका जो ZM club member का है वो टारगेट पूरा हुआ है, तो आपको इस साल इंटरव्यू के बाद ZM club member मिल जाएगी। दोस्तों, एक अभिकर्ता बहुत स्ट्रगल करता है और बहुत मेहनत के साथ में कार्य करता है और उसको CLUB membership नहीं मिलती है, तो मतलब CLUB member के बिना वो एक अधूरा ही अभिकर्ता होता है, क्योंकि CLUB membership मिलने के बाद उसको और भी जो फैसिलिटी है वो मिलती है, सम्मान मिलता है और बहुत कुछ मिलता है दोस्तों। तो CLUB membership हर अभिकर्ता को लेनी चाहिए। वैसे काम करते जा रहे हैं और CLUB membership नहीं ले रहे हैं तो काम तो वो का वही कर रहे हैं, CLUB membership ही नहीं मिल रही है खाली, वरना काम तो वो का ही करते हैं अपन। और CLUB membership नहीं मिलने के कारण हम प्रीमियम पॉइंट नहीं ले सकते और भी जो सुविधाएं हैं वो नहीं ले सकते। और ग्राहकों को CLUB member मिलने के बाद ग्राहकों को एक अच्छी बेटर सर्विस दे सकते हैं। तो CLUB membership हर अभिकर्ता को लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि ये जो मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों। आज तक मैं CM club member भी बन जाता, लेकिन मैंने बीच में मैं दूसरी ब्रांच में फंस गया था। फंसने का मतलब है कि मैं बहुत दूर की ब्रांच को आ, मैं काम करने लग गया था। वहाँ मैं डीएम क्लब मेंबर बन चुका था और डीएम क्लब मेंबर के बनने के बाद जब मेरा एजेंसी का ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो मैंने काम बंद कर दिया था दो दो तीन साल। फिर मैं मेरा स्तर बिल्कुल डाउन हो गया था और मैं एक जिद पकड़ ली थी मैंने कि मैं मेरे नज़दीकी ब्रांच में जाना चाहता हूँ। और मैं जो अभिकर्ता भाई बहुत दूर की ब्रांच से ले रखी है जिन्होंने, मैं उनको भी यही सलाह दूंगा कि अपनी नज़दीक ब्रांच में आ जाइए, सबसे बेस्ट है। दोस्तों, बहुत सारे अभिकर्ता भाइयों के जो CLI है उनको ये पता नहीं है कि आप किसी भी ब्रांच में आपका अभिकर्ता रहेगा वो आप ही के अंडर में रहेगा। इस कारण से वो CLI उनको NOC नहीं देते हैं, उनका ट्रांसफ़र नहीं होने देते हैं, जबकि उससे उनका कार्य घटता है, बढ़ता नहीं है। दोस्तों, मैं जब मेरे नज़दीक ब्रांच में आया तो मेरा कार्य मैंने वापस से गति पकड़ी और ज़्यादा तेज़ गति नहीं पकड़ी। ओनली मैंने 60 से 70 पॉलिसियाँ हर साल बनाना शुरू किया था। वापस मुझे तीन साल में डीएम मिल गई और डीएम मिलने के बाद वापस मुझे चौथे ही साल में मेरे को ZM club member बन मिल गई दोस्तों। यानी कि मैं मेरी नज़दीक ब्रांच में सिर्फ चार पाँच साल ही हुए हैं मेरे को आए हुए और मैं वापस से club member non club member से वापस CLUB member बन चुका हूँ और ZM club member भी बन चुका हूँ। तो मैं ये भी एक संदेश उन CLI भाइयों को भी देना चाहता हूँ, या आप भी जब कभी अभिकर्ता जो CLI बनेंगे तो उनको भी मैं एक एडवाइस देना चाहता हूं कि आपके अभिकर्ता का गला मत घोटिए, और उसे खुला काम करने दीजिए। आप अगर खुला काम करने देंगे तो वो अच्छा काम करेंगे और ये ए, मतलब दूसरी ब्रांच में भी अगर चले जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपके हाथ से निकल जाएंगे, वो आप ही के अंडर में रहेंगे। जैसे कि मैं मेरे सी एल I के ही अंडर में हूँ और आज मैं Z M club member भी हूँ। दोस्तों, जो अभिकर्ता कार्य करते हैं वो उनको ये मतलब नहीं होता है कि मैं किसके अंडर में हूँ, वो तो सिर्फ काम पे फोकस करते हैं और काम करने वाले के लिए कोई किसी के अंडर में काम करे उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा दोस्तों कि जो सी एल I अभी करता है उनको भी ट्रांसफ़र करवा देना चाहिए ऐसे भी करता का, जिससे उनका मनोबल बढ़े और अच्छा कार्य कर पाए। दोस्तों दोस्तों मैं एल आई सी की ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ और नई नई जो भी जानकारी है वो मैं देता रहता हूँ और मैं प्रैक्टिकल ही बात करता हूँ, ना कि कोई किताब में पढ़ करके बात करता हूँ। मैं जो भी हकीकत में जो चीज़ होती है वो बताता हूँ दोस्तों। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर दें ताकि जब भी मेरी वीडियो आएगी वो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।